हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज हम फिर से टिफ़िन बॉक्स के लिए और एक नई रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही ज़्यादा Tasty है ये रेसिपी और बहुत हेल्दी भी है। अगर आप टिफ़िन बॉक्स में नहीं दे रहे हैं, मतलब खुद भी कुछ हेल्दी खाना चाहते हैं, तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत जल्दी और आसान तरीके से बन जाता है और सुपर Tasty होने के साथ-साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। एक ग्राइंडिंग जार में हमें लेना है अंकुरित चना और मैंने यहाँ पर अंकुरित मूंग भी ले लिया है। जो हरी वाली मूंग होता है ना, वही लिया है। इन सबको हम क्या करेंगे, पीस लेंगे। ड्राई पीसना है, मतलब सूखा सूखा ही पीसना है, इसमें पानी नहीं डालना है। और ये देखिए थोड़ा सा ये दरदरा सा है, ज़्यादा चिकना नहीं करना है, लेकिन ड्राई ही पीसना है। अब यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है एक प्याज। यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्ची ले लिया है। ये मिर्ची ज़्यादा तीखा नहीं है, इसलिए मैंने चार लिया है। थोड़ा धनिया पत्ता ज़्यादा डाल दीजिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। स्वाद के हिसाब से नमक, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। और इसके बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ बेसन। दो चम्मच जितना बेसन मैंने लिया है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप और एक चम्मच एक्स्ट्रा इसमें ऐड कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो मिक्सचर है ये तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, हाथों को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। साफ हाथ से इसे हम शेप देंगे। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर सिलेंडर शेप में बना रही हूँ। हाथों में तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है, गीले हाथ से ही आप इसे बनाइएगा। इस तरह से ये परफेक्ट तरीके से बन जाएगा। देखिए ये तैयार है। इसी तरह ही मैंने सब तैयार करके रख लिया है। अब हम इसे पकाएंगे। पकाने के लिए एक पैन में हमें ले लेना है दो तीन चम्मच तेल। तेल में हमें इसे क्या करेंगे, पकाएंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाना है। इसे डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इसे एयर फ्रायर में भी पका सकते हैं, उससे भी ये और ज़्यादा हेल्दी बन जाता है। देखिए इसे हल्का हल्का इस तरह से सुनहरा कर लेंगे चारों तरफ से पलटते हुए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कम से कम तीन मिनट में ही ये पक जाता है। और इसमें भी हमने ज़्यादा चीज़ों की इस्तेमाल नहीं किया है, ज़्यादा कच्चे चीज़ें हैं ही नहीं जो पकने के लिए टाइम लगेगा। देखिए हमारा ये नाश्ता तैयार है, एकदम कुरकुरा और Tasty है, बहुत ज़्यादा Tasty लगता है दोस्तों। और इसे आप हरी चटनी के साथ सर्व करिएगा, बहुत डिलीशियस लगेगा। और आप इसे जब पैक करें ना, तब पूरा ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद ही इसे टिफ़िन बॉक्स में पैक करें, नहीं तो फिर ये सॉगी हो जाता है अगर आप इसे गर्मा-गर्म पैक करेंगे। देखिए हमारा टिफ़िन बॉक्स तैयार है बच्चे के लिए। अगर आप इसे बच्चों को देना नहीं चाहते, मतलब आपके घर में बच्चे हैं नहीं, आप खुद खाना चाहते हैं कुछ हेल्दी, तो आप इस तरह से सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है दोस्तों ये रेसिपी।
ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर कर दीजिए। वीडियो में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।